अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, welcome back with another video of Blue World City Islamabad. आज के इस वीडियो में आपको blue world city के सेक्टर वन के हवाले से एक्सप्लेन करूंगा और मैं जब गूगल अर्थ लोकेशन पे जाऊंगा तो मैं डिटेल वाइज हर एक स्ट्रीट का फॉलोअप दे दूंगा कि यहाँ पे इस वक्त जो स्ट्रीट्स हैं उनका डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। याद रहे कि blue world city ने जब 2016 में अर्ली प्री लॉन्च डेट में आया था, 2017 के शुरू में कुछ प्लॉट्स आए थे, तो I think पहला रेट छः लाख का था प्री लॉन्च में या सात लाख रुपए का रेट था, बट let's assume सात लाख का था क्योंकि मार्केट में पहली फाइलें I think सात लाख रुपये वाली थी। सात लाख वाले जिन मेंबर्स ने प्लॉट लिए थे और बारह लाख वाला I think दस मरला का प्लॉट था जिन्होंने वो परचेज़ किए थे, यानी कि सात लाख वाला प्लॉट I think आपका बनता है सवा लाख पर मरला और बारह मरला का प्लॉट है वो एक लाख बीस हज़ार पर मरला। उन मेंबर्स को ये विदाउट डेवलपमेंट चार्जेस हैं, उन मेंबर्स को जिनके पैलेट बैलेट हुआ था सेक्टर वन में, उसकी अच्छी बात यह कि उनके तमाम के तमाम प्लॉट पोजेशनेबल हो गए हैं, उनमें कोई प्लॉट भी ऐसा है जो लिटिगेटेड नहीं है। अब अक्सर मैं वीडियोस में नीचे कमेंट देखता हूँ blue world city के हवाले से, तो मेंबर से कमेंट होते हैं कि blue world city ने मेकअप पे सोसाइटी के ज़्यादा काम किया हुआ है एज़ कम्पेयर टू मेंबर के डिलीवरी की। जो मेंबर जिनसे पैसे इकट्ठे करके सोसाइटी शुरू की थी, यानी कि सोसाइटी ने पहले रॉ लैंड कुछ प्रिक्योर की थी, फाइलें बेची, पैसे आए और पैसे से ज़ाहिर सी बात है मजीद डेवलपमेंट करनी थी, तो इंस्टेड ऑफ डेवलपमेंट सोसाइटी ने सोसाइटी के मेकअप पर ज़्यादा फोकस किया, तो ये नहीं करना चाहिए था। I think मेरी ये राय है, ज़ाती राय है कि ये सोसाइटी ने ज़रूरी था कि ब्रांड वैल्यू क्रिएट कर लिया है। अब blue world city में देखें, फॉर एग्जांपल आप हॉर्स मैस्कट की एग्जांपल ले लें कि दुनिया पूरी में for example tallest horse mascots हैं, तो सबको पता है कि पाकिस्तान में सबसे टॉलेस्ट हॉर्स मैस्कट पाकिस्तान के शहर रावलपिंडी में है और रावलपिंडी में जाके blue world city में आते हैं। ये जो चीज़ है ये इसने blue world city को एक आइडेंटिटी दे दी है, एक शनाख्त दे दी है, क्योंकि blue world city के डेवलपर्स का प्रीवियस कोई ऐसा कोई हिस्ट्री नहीं थी। जैसे सामने बिल्कुल अपोजिट साइड पे कैपिटल स्मार्ट सिटी है, तो उनके डेवलपर्स का एक रिकॉर्ड था कि उनके रिकॉर्ड, उनके पोर्टफोलियो पे ऑलरेडी एम टू मोटरवे कह लें आप, एयरपोर्ट्स कह लें, कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद कह लें, पाकिस्तान पूरे के डी एच एस कह लें, बहरिया आइकन टावर कराची कह लें, तो उनका नाम एक कंपनी पाकिस्तान में एक नाम था। तो इस तरह उन्होंने इस तरह नाम बनाया है कि शॉर्टेस्ट टाइम में आपको दुनिया में एक रिकग्निशन दे दी है एक प्रोजेक्ट की, तो ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। उसके बाद फिर बाकी डिफरेंट रेप्लिकास जो आ रहे हैं, जैसे कि आप देख लें बुर्ज अल अरब का रेप्लिका बन रहा है, फिर ब्लू मॉस्क का रेप्लिका साइट उसकी रिजर्व्ड है। उसके अलावा गेट्स आप देख लें, जो जिस स्टाइल के गेट्स बने हुए हैं दोनों, एक रोमन स्टाइल का एक टर्किश स्टाइल का गेट है, वो जो गेट्स हैं उसकी वजह से blue world city की आइडेंटिटी ज़मीन पर एग्जिस्ट करने लगी है। हाँ, डेवलपमेंट में ट्वेंटी सेवनटीन में जिसने प्लॉट खरीदा, आज सातवां साल है, तो उसको ज़मीन पर अगर डिलीवरी नहीं हुई, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाटर टैंक की सीध में पीछे देखें तो सेक्टर थ्री है। अब सेक्टर थ्री ज़मीन पर एग्जिस्ट नहीं करता। अब जो सेक्टर थ्री के मेंबर्स हैं वो ये तो कह सकते हैं यार कि हमने सात लाख का प्लॉट लिया, उस दौर का सात लाख का मतलब आज का बीस लाख रुपया है, क्योंकि तब डॉलर का रेट जो था वो तकरीबन I think एक सौ बारह एक सौ पंद्रह रुपये का रेट था। तो वो जो कन्वर्जन के हिसाब से देखें तो डेफिनेटली वो कहते हैं लॉस हुआ है, बट blue world city की ओवरऑल जो इमेज है वो बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई है। जैसे blue world city ने आप देखें इतना बड़ा उन्होंने एक प्रोजेक्ट खड़ा कर लिया कि इंटरनेशनल क्रिकेटर्स को ऑन बोर्ड ला के इंटरनेशनल क्रिकेटर्स उनके blue world city के बिहाफ पे आके कह रहे हैं कि आप blue world city में इन्वेस्टमेंट करें और blue world city में मैं जिम्मेदारी लेता हूँ। ये शोएब अख्तर ने पब्लिक स्पेस में कहा है, पब्लिक डोमेन में कहा है। तो स्पोर्ट्स वैली की आप डेवलपमेंट देख लें, ज़मीन पर आपको सबसे ज़्यादा नज़र आती है, क्योंकि उसको एक इंटरनेशनल फिगर है जिन्होंने एंडोर्स किया है। शोएब अख्तर के अलावा आप देख लें, पॉल कॉलिंगवुड को देख लें, रोज़ टेलर को देख लें, जितने इंटरनेशनल क्रिकेटर्स हैं उनके विलास भी स्पोर्ट्स वैली में बन रहे हैं शोएब अख्तर इनक्लेव में। तो blue world city ने स्लोली स्टार्ट किया है, बट अपनी पहचान जो है वो ज़मीन पे बना ली है। हाँ, उन मेंबर्स को डेफिनेटली इतना फ़ायदा नहीं हुआ जिन मेंबर्स ने बैलेट में प्लॉट आए बट किसी और सेक्टर में आ गए। जैसे ओवरसीज़ का देखें तो एक सेक्टर ज़मीन पर एग्जिस्ट करता है, वो भी सेवेंटी या एटी परसेंट एग्जिस्ट करता है और उन्नीस में से एक एग्जिस्ट करता है, यानी कि टोटल वैल्यू का पाँच परसेंट एग्जिस्ट करता है। एक साल के हर साल के हिसाब लगाएँ तो zero point seven five percent per year के हिसाब से हिसाब बनता है, ये डिलीवरी रेट है। अगर जनरल ब्लॉक ही देखें तो पाँच सेक्टर ज़मीन पर एग्जिस्ट करते हैं, जिसमें से तकरीबन तीन साढ़े तीन डेवलप्ड हैं और तकरीबन डेढ़ सेक्टर डेवलप नहीं है। Out of thirteen sectors of general block और दो एक्सटेंशन भी हैं, I think six की भी एक्सटेंशन है और थर्टीन की भी एक्सटेंशन है। तो पंद्रह सेक्टर में से पाँच सेक्टर एग्जिस्ट करते हैं ज़मीन पे जो प्रॉपरली एग्जिस्ट करते हैं और उनमें से तीन साढ़े तीन डेवलप्ड हैं। लेकिन उसके साथ साथ blue world city फिर भी सबसे ज़्यादा बिकता है रावलपिंडी इस्लामाबाद के डोमेन में। हाँ, जितनी blue world city की सेल परचेज होती है मार्केट में वो इसलिए होती है कि एक low cost ब्लॉक है, लो इनकम के साथ है और मेंबर्स को यहाँ पे बहुत अच्छी फिजिबिलिटी मिलती है। कल एक मेंबर ने मुझे ना कैपिटल स्मार्ट के विला के नीचे कमेंट किया था कि blue world city ने बहुत तेज़ी से विलास बनाए हैं। Blue world city के अंदर जो आपको सामने विलास नजर आ रहे हैं सरीन विलास, ये टोटल नंबर थर्टी नाइन है। तो स्मार्ट सिटी के अंदर जो विलास बन रहे हैं नाइन हंड्रेड फिफ्टी विलास हैं और नाइन्टी टू विलास हैं जो मेंबर खुद बना रहे हैं। और blue world city की साइड पे I think eight या टेन विलाज हैं जो मेंबर खुद बना रहे हैं। तो डिफरेंस ऑफ डेवलपमेंट डेफिनेटली है, बट जो आप कह लें कि सोसाइटी की ओवरऑल जो इमेज बिल्डिंग है, जो सोसाइटी की ब्रांड वैल्यू है, वो blue world city ने बहुत बेहतर डेवलप किया है एज़ कम्पेयर टू किसी और सोसाइटी के। क्योंकि blue world city ने जैसे फॉर एग्जांपल हॉर्स मैस्कट्स का देख लें, मैंने एग्जांपल दी है, उसके साथ आप बाकी सेक्टर्स का देख लें, उनकी जैसे फॉर एग्जांपल आप गेट्स देख लें कि जैसे आउटलुक होती है ना, आप लैंडस्केपिंग या ब्यूटी कहती हैं, सोसाइटी का नाम बनाना ब्यूटी के तौर पर, वो blue world city ने बहुत अच्छी बनाई है। लेकिन इसके साथ साथ जो मेंबर्स की डिलीवरी है उसके हिसाब से चीज़ें स्लो हैं। तो मेंबर मुझसे अगर राब्ता करते हैं, पूछते हैं कि हम इन्वेस्टमेंट करें तो कहाँ करें, तो मैं सिंपल एक बात सजेस्ट करता हूँ, या तो ज़मीन पे जो डेवलप प्लॉट है, पोजेशनेबल प्लॉट है, वो ख़रीदें। सेकेंडली अगर ख़रीदना सिर्फ स्पोर्ट्स वैली में ख़रीदें, क्योंकि स्पोर्ट्स वैली को एक इंटरनेशनल सेलिब्रिटी ने एंडोर्स कर रखा है। तो ये नहीं होगा कि दस साल बाद या सात साल बाद, जैसे भी जनरल के सेक्टर्स का हाल है कि तीन से आगे देखें सेक्टर एग्जिस्ट नहीं करते, सेक्टर थ्री देख लें, फोर देख लें, फाइव देख लें और अप टू फिफ्टीन, थर्टीन, थर्टीन के बाद extension of thirteen and six की एक्सटेंशन, टोटल पंद्रह सेक्टर्स हैं, तो डिलीवरी नहीं है उनकी। लेकिन स्पोर्ट्स वैली की डिलीवरी ज़मीन पे बहुत अच्छी आएगी। मैं गूगल अर्थ लोकेशन पे चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ, बाकी बातें मैं वीडियो में आगे जाके ऐड कर दूंगा। इस टाइम blue world city के जनरल ब्लॉक का जो मैप है वो देख सकते हैं। इनफैक्ट ये जो इनिशियल मतलब पहला master plan आया था उसी में है जनरल, लेकिन general block sector one के हवाले से एक्सप्लेन करूँ तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं स्टार्ट करता हूँ blue world city के मेन गेट से कि गेट मैं हमेशा गेट वन से कंपेयर करता हूँ, आज गेट टू से देखते हैं इसका डिस्टेंस कितना बनता है, क्योंकि गेट टू भी ऑलमोस्ट अपने फिनिशिंग स्टेज पे है। और किसी मेंबर ने मुझे उस दिन कहा भी था कि गेट टू की मैं वीडियो बनाऊँ डिटेल से, तो इंशाल्लाह मैं आने वाले दिनों में गेट टू की भी डिटेल वीडियो पोस्ट कर दूँगा, ताकि मेंबर्स जिनकी इन्वेस्टमेंट है blue world city में उनको अपनी इन्वेस्टमेंट के हवाले से प्रॉपर फॉलोअप मिल सके। अब बेसिकली स्टार्टिंग पॉइंट देखेंगे blue world city का गेट टू के थ्रू, तो ये बीच में कुछ पार्ट है जो लिटिगेटेड है, क्योंकि ये साथ ही बिल्कुल एवलॉन सिटी की लैंड है। ये जो पार्ट आपको नज़र आ रहा है, अभी यहाँ पे एवलॉन सिटी ने अपनी साइट की डेवलपमेंट भी शुरू कर दी है और ये आपको मेन बुलेवर्ड आगे नज़र भी आ रहा है और ये आगे एक्सटेंड होता रहेगा। अराउंड फाइव थाउजेंड कनाल यहाँ पे एवलॉन सिटी की लैंड है। अब यहाँ पे गेट टू की अगर बात करें तो यहाँ से डिस्टेंस बनता है two point one eight kilometre का मेन सेक्टर वन तक। अगर हम गेट वन पे जाते हैं, let's see ji gate one से कितना डिस्टेंस बनता है। गेट वन से अगर देखते हैं तो डिस्टेंस आपका, गेट वन से आप एंटर होते हैं तो शुरू में आके जहाँ पे हॉर्स मैस्कट्स वाला पार्ट आता है ना, यहाँ तक सारा कमर्शियल एरिया है। ये आपको नज़र आ रहे होंगे हॉर्स मैस्कट्स जिसका मैं जिक्र करता। ये हॉर्स मैस्कट्स हैं जिसकी वजह से blue world city की ना ज़मीन पे एग्जिस्टेंस बन गई है कि blue world city की एक वैल्यू बन गई ग्राउंड पे कि blue world city को प्रोजेक्ट है, यानी पाकिस्तान के एक शहर है रावलपिंडी, रावलपिंडी में आगे एक शहर एक प्रोजेक्ट है blue world city के जिसकी ज़मीन पर वहाँ पे पाकिस्तान के हॉर्स टॉलेस्ट, दुनिया के टॉलेस्ट मैस्कट्स हैं, तो डेफिनेटली उस वजह से एक वर्थ बन गई उसकी। तो अगर इस गेट से देखते हैं तो आपको नहीं, इनिशियली सेक्टर फाइव है। अच्छा, गेट टू से आते हैं तो पहले सेक्टर वन आता है, लेकिन वैसे सेक्टर फाइव आता है। तो इसका डिस्टेंस उधर गेट टू से डिस्टेंस है टू पॉइंट, सॉरी मैं थोड़ी सी रोड की गलती कर दी है। अच्छा, वहाँ से डिस्टेंस बनता था गेट टू से अप्रॉक्सीमेट आपका डिस्टेंस बनता था two point one eight kilometre का। इससे डिस्टेंस अप्रॉक्सीमेट आपका two point four six kilometre का, तो ज़्यादा फ़र्क नहीं है, सौ दो सौ मीटर का फ़र्क है, लेकिन उससे कोई ज़्यादा इंपैक्ट नहीं आता। टू पॉइंट फोर सिक्स या ढाई किलोमीटर का फ़र्क कह लें, ये इसके एंट्री पॉइंट तक। ये मैंने एंट्री पॉइंट गेट से गेट वन से लेके जहाँ पे फोर्सेस कैडेट कॉलेज के ऑपोजिट साइड पे स्कूल एवेन्यू है, मैंने वहाँ से स्टार्ट किया। अब ढाई किलोमीटर गैप के अलावा डिस्कस करते हैं जी इसमें स्ट्रीट वाइज कौन से प्लॉट डेवलप्ड हैं, कौन से प्लॉट इसमें नॉन डेवलप्ड हैं। अच्छा, इसका मैप भी थोड़ा सा स्ट्रीट में कुछ मिसिंग भी है, बट मैं आइडिया के लिए ये स्ट्रीट वन है। स्ट्रीट वन के ऊपर सारे जो प्लॉट हैं वो पैंतीस बाई पैंसठ और दस मरला के प्लॉट्स हैं। और एक्चुअली अगर प्लॉट ग्राउंड पे देखते हैं तो ये आपको जो plot number for example main road की बात करें, ये जो मेन बुलेवर्ड आती है जिसका नाम है northern avenue, two hundred feet eight feet wide, इस पे जो प्लॉट नंबर सिक्स है उस पर कंस्ट्रक्शन हो रही है। और उसके साथ दूसरा जो स्ट्रक्चर है वो प्लॉट नंबर एट पे बन रहा है। हाँ, प्लॉट सिक्स और एट पे कंस्ट्रक्शन हो रही है। अब पैंतीस बाई पैंसठ के इन प्लॉट्स की बात करें स्ट्रीट वन के, तो तमाम के तमाम प्लॉट आप नीचे आपको स्ट्रीट नज़र आ रही होगी, ये तमाम के तमाम प्लॉट जो हैं ये डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। फिर स्ट्रीट थर्टीन आ जाती है स्ट्रीट वन से डायरेक्टली, स्ट्रीट टू, स्ट्रीट ट्वेल्व है इधर। स्ट्रीट ट्वेल्व की अगर बात करें तो ये भी सारी स्ट्रीट जो है डेवलप्ड और पोजेशनेबल है और ये चार चार कनाल के मेरे ख्याल में मेन बुलेवर्ड पे अपार्टमेंट्स के प्लॉट हैं जो रिजर्व हैं एज़ पर जो रेंडर इमेजेस जो इस पे blue world city की साइड पे हैं उसके मुताबिक। स्ट्रीट थर्टीन देखें, मुकम्मल डेवलप्ड है और मुकम्मल पोजेशनेबल है और उस पर प्लॉट भी आप देखते हैं। स्ट्रीट वन पे जो प्लॉट नंबर आता है प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट सेवनटीन और बैक वाली स्ट्रीट पे plot number sixty six, fifty to sixty six, सोलह प्लॉट स्ट्रीट पर आते हैं, वो भी डेवलप्ड और पोजेशनेबल है। सिक्सटी सेवन से लेकर एटी थ्री तक आते हैं इसी स्ट्रीट पे प्लॉट, स्ट्रीट थर्टीन पे डेवलप्ड और पोजेशनेबल है। अच्छा जी, अगली स्ट्रीट पे चलते हैं, स्ट्रीट फोर्टीन पे plot number eighty four to ninety nine, ये जो प्लॉट बनते हैं आपके तेरह प्लॉट बनते हैं, गेस पंद्रह प्लॉट बनते हैं, ये भी डेवलप्ड और पोजेशनेबल है। स्ट्रीट फोर्टीन की बात करें स्ट्रीट 14 भी डेवलप्ड और पोजेशनेबल है और इस पर जो प्लॉट आते हैं वो 100 से लेके 115, फिर बैक साइड पे 115, 114 से लेके एंड 16 से लेके 130, 15 प्लॉट इधर, 15 प्लॉट इधर, ये भी डेवलप्ड और पोजेशनेबल है। स्ट्रीट 16 पे आ जाते हैं। स्ट्रीट 16 पे आता है प्लॉट नंबर आपका 131 से प्लॉट नंबर 144, 14 प्लॉट इधर हैं, डेवलप्ड एंड पोजेशनेबल हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ सिर्फ और सिर्फ 10 मरला प्लॉट्स की। स्ट्रीट 17 पे आएँ तो plot number 145 to plot number 157, इस पर 12 प्लॉट बनते हैं, डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। अच्छा जी, इसके अलावा स्ट्रीट 18 पे बात करें अगर तो plot number one one fifty eight to plot number one eight sixty three, ये प्लॉट भी डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है। और उसकी बैक पे स्ट्रीट 19 है, उस पर प्लॉट नंबर बनता है 171 टू प्लॉट नंबर 178। तो 7 प्लॉट इधर हैं, ये भी डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं, 8 प्लॉट। और ये वाले जो प्लॉट हैं, 6 प्लॉट इधर हैं, डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। बैक साइड पे ये 7 प्लॉट हैं, डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। ये जो पार्क है जिसमें ओवरहेड वाटर टैंक बन रहा है, ये एरिया भी मुकम्मल है, डेवलप्ड और पोजेशनेबल है। फिर स्ट्रीट 20 की बात करें तो उस पर plot number 179 to plot number 192, ये आपके जो बनते हैं 13 प्लॉट डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। बैक साइड भी रोड 4 आता है और रोड 4 पे जो प्लॉट हैं ये 60 फीट वाइड है, इस पे plot number 193 to plot number 205। अब 193 से प्लॉट 205 है, ये भी जो प्लॉट बनते हैं टोटल आपके 13 प्लॉट्स ही बनते हैं, डेवलप्ड और पोजेशनेबल हैं। अब जो सरीन विलास की मैं बात कर रहा था, सरीन विलास जो है इस स्ट्रीट पे बन रहे हैं, इसमें टोटल I think तेरह तेरह प्लॉट्स हैं पर street. Plot number 442 to plot 455, 13 plots ये हैं, बैक साइड पे 13 प्लॉट्स हैं तो 26 विलास ये हो गए। और सामने वाली साइड पे plot number 456 to plot number 469, तो 13 प्लॉट्स ये हैं जो डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल हैं, यानी कि यहाँ पे ऑलरेडी सरीन विलास की कंस्ट्रक्शन भी हो चुकी है। तो ये जो विलास हैं ऑलरेडी, बल्कि इनके कॉर्नर वाले जो प्लॉट्स हैं उन पर नहीं हुई कंस्ट्रक्शन, कॉर्नर वाले प्लॉट्स हैं दोनों साइड पे खाली रखे हुए हैं। तो टोटल 39 विलास नहीं है, इनमें से आप 4 कॉर्नर्स, 1 2 3, 1 2 3, 6 विलास कम कर लें तो टोटल जो 33 विलास हैं ज़मीन पे एग्जिस्ट करते हैं blue world city के। टोटल पूरी साइट पे जो blue world city की मैनेजमेंट ने खुद बना के मेंबर्स को हैंड ओवर करने हैं 5-5 मरला के। अच्छा जी, इससे आगे चलते हैं। मैं अब स्ट्रीट का नाम जिक्र करूंगा सिर्फ आपको, तो मेंबर को आइडिया हो जाएगा, क्योंकि स्ट्रीट 25 मुकम्मल डेवलप्ड है, मुकम्मल पोजेशनेबल है। फिर आते हैं स्ट्रीट 29 पे, डेवलप्ड है, पोजेशनेबल है। 30, 31, 32 मुकम्मल डेवलप्ड और मुकम्मल पोजेशनेबल है। फिर आते हैं स्ट्रीट नंबर 33 पे, 34, 35, 36 मुझे नहीं पता कहाँ है, 38 एंड 40। ये जो स्ट्रीट्स हैं ये भी मुकम्मल डेवलप्ड हैं और मुकम्मल पोजेशनेबल हैं। हाँ, एक जो नोटिस करने वाली बात है वो blue world city का 3.39 कनाल का जो कमर्शियल है, ये इसकी भी साइड पे कंस्ट्रक्शन हो चुकी है। I think ground plus 5 का स्ट्रक्चर है जो अपने वीडियो में भी देखा भी है। और ये मॉस्क है, इस पर भी कंस्ट्रक्शन हो रही है। 3.39 कनाल का ये प्लॉट है, लेकिन एक्चुअली जो साइड पर जिस पे कंस्ट्रक्शन हो रही है एरिया पे, मैं आपको वो मेजर कर देता हूँ।
जो मस्जिद की प्रीमिसेस बनती हैं वो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स एकड़ या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन एकड़, तो मल्टीप्लाई कर लें। आई थिंक ये भी कोई डेढ़ दो कनाल की मस्जिद है जो यहाँ पे बन रही है। बट ये ओवरऑल एरिया जो मस्जिद का रिजर्व है that is around three point three nine kanal, जो कि अच्छा एरिया बनता है मस्जिद के पॉइंट ऑफ व्यू से। पीछे पार्क है थ्री पॉइंट थ्री नाइन कनाल का जो डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है, मतलब रेडी है पार्क। अच्छा, इसमें अच्छी बात यह कि blue world city में इधर एक पुराना एक बिजनेस स्क्वायर के नाम से ना यहाँ एक मरकज़ है जो कि blue world city में General Sector 1 की वैल्यू में बहुत इजाफा करेगा। कैसे वो आने वाला वक्त बताएगा कि यहाँ पे जब जितनी हाई राइज बनेंगी तो ज़ाहिर सी बात है हाई राइज बनेंगे तो अपार्टमेंट शॉप्स जब यहाँ पे बिकेंगी तो यहाँ पे भी ज़ाहिर सी बात है उन लोगों को प्रॉफिट होगा जिन लोगों की यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ हैं। अच्छा जी, आगे वाली साइड पे चलते हैं। इनमें भी कोई स्ट्रीट ऐसी नहीं है जो नॉन डेवलप हो ना पोजेशनेबल या आप ये सारे देख लें रोड टू, उसके अलावा जितनी जितनी स्ट्रीट्स आती हैं तमाम की तमाम स्ट्रीट्स में मेरा नहीं ख्याल है कोई स्ट्रीट ऐसी हो जो नॉन डेवलप हो, माँ सिवाय इन छोटे से पार्ट के। ये डेवलप्ड ही है, अलाइनमेंट स्ट्रीट की हुई हुई है, बट ये थोड़ी सी वो मशीनरी को मूव करना है यहाँ से, क्योंकि ये थोड़ा सा कैंप ऑफिस टाइप बना हुआ है यहाँ पे, तो मैकेनिकल वर्कशॉप है ये। तो <coughs> जब ये वर्कशॉप वगैरह सारा एरिया क्लियर होगा तो यहाँ पे थर्टी बाई सिक्सटी के प्लॉट्स हैं मोस्टली, और ये भी थर्टी बाई सिक्सटी के प्लॉट हैं। अच्छा, यहाँ पे जो प्लॉट के साइजेस हैं, पाँच मरला पच्चीस पैंतालीस स्क्वायर यार्ड्स में आपके एक सौ पच्चीस गज़, तीस साठ आपके बनते हैं दो सौ गज़, और आपका तीस साठ आठ मरला और दो सौ गज़, और पैंतीस बाई पैंसठ ढाई सौ गज़, और पैंतीस बाई पैंसठ तकरीबन आपके दस मरले का प्लॉट बनता है। तो ये था blue world city का ओवरऑल जनरल का सेक्टर वन, जिसमें डेवलपमेंट आपने इस वक्त फिजिकली ग्राउंड पे भी देख ली और आपको गूगल लोकेशन की मदद से भी काफ़ी हद तक क्लियर अंडरस्टैंडिंग होगी कि एक्चुअली साइट कहाँ पे एग्जिस्ट करती है। Again back to real time footage, इस वक्त अपनी स्क्रीन में दोबारा सेक्टर वन की जो जनरल ब्लॉक है उसकी फुटेज देख सकते हैं। So viewers, this was it from today. मैंने गूगल अर्थ लोकेशन की मदद से प्लस जो एक्चुअल साइट फुटेज है उसकी मदद से as of first of August twenty twenty three तमाम अपडेट्स के हवाले से आपको अपडेट कर दिया है। अगर आप blue world city में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपकी वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। रिजवान चीमा को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।